Good morning. Delhi police constable भर्ती परीक्षा 2020 के सभी कैंडिडेट्स का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। आपकी परीक्षाएँ नवंबर में हैं और इसके बाद फिजिकल होगा। तो आपके मन में एक बहुत बड़ी शंका होगी, एक बहुत बड़ा प्रश्न होगा कि फिजिकल के लिए कितने मार्क्स जो है रिटर्न में लाए जाएं कि फिजिकल के लिए सिलेक्शन आपका हो सके, फिजिकल के लिए आप शॉर्टलिस्ट किए जा सकें। तो बहुत बड़ी अपडेट लेकर के इस वीडियो में मैं आया हूँ। कितने फॉर्म फिल किए गए, कितने कैंडिडेट्स को रिटर्न में क्वालिफाई कराया जाना है, फिजिकल के लिए सेफ मार्क्स क्या रहेंगे, cut off कितनी रहेगी, इन सब बातों को डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। वीडियो को ध्यान से देखिएगा और अंत अंत तक देखिएगा, पूरा वीडियो देखेंगे तभी आप पूरी बात को समझ पाएंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी साथियों को शेयर भी कर दीजिएगा ताकि सभी को जानकारी हो जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो चलिए पहले देख लेते हैं कि 2016-17 की क्या स्थिति रही है, क्या ट्रेंड रहा है। देखिए 2016-17 में सत्रह लाख नब्बे हज़ार एक सौ बाईस फॉर्म फिल किए गए और इनका फिजिकल कराया गया। फिजिकल में एक लाख पंचानवे हज़ार आठ सौ साठ कैंडिडेट्स क्वालिफाई करा दिए गए। अब इन एक लाख पंचानवे हज़ार आठ सौ में से केवल एक तिरासी सैंतालीस कैंडिडेट ही ये रिटन एग्ज़ाम में अपीयर हुए। इन्होंने रिटन एग्ज़ाम दिया। इसमें से सात हज़ार दो सौ बीस का ही सिलेक्शन होना था, क्योंकि वैकेंसी ही सात हज़ार दो सौ बीस थी। आयोग ने एक लाख तिरासी हज़ार सैंतालीस कैंडिडेट्स का जो रिज़ल्ट था, जो उनकी मार्क लिस्ट थी, उनके जो मार्क्स थे, वो भेज दिए दिल्ली पुलिस को और दिल्ली पुलिस ने टॉप मेरिट जो है ऊपर से सात हज़ार दो सौ कैंडिडेट्स को सेलेक्ट कर दिया। तो सीधी सी बात है कि एक लाख तिरासी हज़ार में से सात हज़ार दो सौ बीस को सेलेक्ट किया गया तो cut off और मेरिट जो है वो बट नेचुरल है कि काफ़ी ज़्यादा गई। और आपको बता दें कि अनरिजर्व की जो मेरिट थी, cut off थी, वो 2017 में 78 थी। अब बात कर लें 2020 की। 2020 में क्या है कि एप्लीकेशंस लगभग दो बीस लाख के आसपास फिलअप हुई हैं, 20 लाख से कुछ ज़्यादा ही होंगी। इस 20 लाख में से फिजिकल के लिए सत्तर हज़ार एक सौ बावन को शॉर्टलिस्ट किया जाना है। इसका मतलब ये है कि रिटन एग्ज़ाम के बाद सत्तर हज़ार एक सौ बावन कैंडिडेट को सिलेक्ट किया जाना है फिजिकल के लिए। पहले की स्थिति में क्या था, सात हज़ार दो सौ कैंडिडेट्स को सिलेक्ट किया गया। इस बार कितना करना है, सत्तर हज़ार एक सौ बावन। और ये फिगर और भी ज़्यादा हो सकती है।
वैकेंसीज अगर बढ़ बढ़ेंगी और निश्चित रूप से बढ़ेंगी तो ये फिगर और भी ज़्यादा हो सकती है, सत्तर से अस्सी, पचासी, नब्बे हज़ार तक भी हो सकती है, जो कि फिजिकल के लिए शॉर्टलिस्ट किए जाएं। तो इस वजह से जो cut off है, मेरिट है, वो बट नेचुरल है कि लो होगी। देख लेते हैं 2017 की cut off क्या रही है। तो 2017 की जो cut off थी अनरिजर्व कैटेगरी में मेल कैंडिडेट्स की 78 और फीमेल कैंडिडेट्स की 73, ओबीसी कैटेगरी में मेल कैंडिडेट की 75, फीमेल कैंडिडेट की 69, एससी कैटेगरी में मेल कैंडिडेट की 68 और फीमेल की 64, एसटी में मेल कैंडिडेट्स की 67, फीमेल की 57 और एक्स सर्विसमैन की बात करें तो मेल कैंडिडेट की चौंसठ और फीमेल की जो है 54। ये 2017 की cut off रही है। अब 2020 की अगर हम बात करें तो पहले ये तय करना होगा कि कौन-कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जिनकी वजह से cut off प्रभावित होती है। जब तक इस बात को नहीं समझ पाएंगे तब तक ये बात नहीं समझ में आएगी cut off कितनी रहेगी। केवल एक अनुमान के आधार पर बता देना कि साहब cut off इतनी रहेगी, वो ऑथेंटिक नहीं है। जब तक ये बात तय न कर ली जाए, ये बात समझ न ली जाए कि cut off क्यों ज़्यादा होगी या क्यों कम होगी, ये बात समझना बहुत ज़रूरी है। तो पहले हम बात कर लेते हैं उन फैक्टर्स की जो, जो cut off को प्रभावित करेंगे। 2020 की cut off को डिसाइड करने वाला जो सबसे महत्वपूर्ण फैक्टर है वो है नेगेटिव मार्किंग। 2016 या 2017 में सपोज कीजिए किसी कैंडिडेट के 70 क्वेश्चन बिल्कुल सही थे, बाकी 30 क्वेश्चन उसने जो है तुक्का मार दिया, तो उसके 8-10 क्वेश्चन सही हो सकते हैं। हो सकता है उसके मार्क्स 70 से बढ़कर के 75, 76, 80 तक पहुंच जाए। इस बार क्या होगा, नेगेटिव मार्किंग है। अगर किसी ने अटेम्प्ट करने के बजाय तुक्का लगाया तो पता ही लगेगा कि जो आपको 70 नंबर मिल रहे थे उससे भी कम हो जाएंगे, पैंसठ छियासठ तक पहुंच जाएंगे आप। तो इस वजह से मेरिट लो रहेगी, cut off लो रहेगी। दूसरी बात, सिलेक्शन प्रोसेस में चेंज हो गया है, ये मैंने आपको बता ही दिया पहले ही कि कैंडिडेट्स को ज़्यादा सेलेक्ट किया जाना है, फिजिकल बाद में हो रहा है, तो इससे भी मेरिट लो रहेगी। अगला पॉइंट है number of candidate पर फिजिकल। फिजिकल के लिए जो है सत्तर हज़ार एक सौ बावन कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया जाना है। तो जब इतनी बड़ी संख्या में कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा तो निश्चित रूप से cut off लो जाएगी फिजिकल के लिए। अब आइए बात कर लेते हैं नॉर्मलाइजेशन की।
20 लाख कैंडिडेट्स अपीयर हो रहे हैं तो निश्चित रूप से नॉर्मलाइजेशन होगा। एक शिफ्ट में तो एग्ज़ाम हो नहीं सकता, कई दिन में कई शिफ्टों में एग्ज़ाम होगा, नॉर्मलाइजेशन होगा। नॉर्मलाइजेशन में रेयर केस में किसी को नुकसान होता है, अदरवाइज अमूमन जो है एक से दो नंबर और कहीं कहीं तो सात आठ नंबर भी बढ़ जाते हैं, कहीं कहीं तो दस नंबर भी बढ़ जाते हैं नॉर्मलाइजेशन में। तो किसी कैंडिडेट का अगर रॉ मार्क्स जो है सेवेंटी है तो वो आफ्टर नॉर्मलाइजेशन सेवेंटी टू भी हो सकता है, सेवेंटी फाइव भी हो सकता है, एट्टी भी हो सकता है। लेकिन फ़िलहाल जो आपको तैयारी करनी है फिजिकल की रिटर्न के बाद, वो तो आपको रॉ मार्क्स के आधार पर ही करनी होगी, क्योंकि आपके पास समय बहुत कम रहेगा फिजिकल के लिए। तो जैसे ही आप रिटन एग्ज़ाम दे करके आएंगे, जैसे ही आंसर शीट मिलेगी, आप कैलकुलेट कर लेंगे कि आपके पास आपको कितने मार्क्स मिले हैं, रॉ मार्क्स कितने बन रहे हैं, और वहीं आप डिसाइड कर लेंगे कि आपको फिजिकल की तैयारी करनी है या नहीं करनी है, क्योंकि दिल्ली पुलिस का फिजिकल भी बहुत टफ होता है। तो आइए अब बात कर लेते हैं expected cut off raw marks के आधार पर क्या बनती है। चलिए बात कर लेते हैं कि रॉ मार्क्स के आधार पर SAFE SCORE क्या बनता है। अनरिजर्व कैटेगरी की अगर बात करें तो मेल कैंडिडेट्स के लिए सेवेंटी और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए सिक्सटी फाइव, ये क्वाइट SAFE SCORE है। इसमें वेरिएशन हो सकता है प्लस माइनस टू मार्क्स का, ये हर एक कैटेगरी में आप इतना कर लीजिएगा, दो नंबर ज़्यादा हो सकता है या दो नंबर कम हो सकता है, अराउंड इसी की रहेगा सत्तर और पैंसठ। बात करें ओबीसी कैटेगरी की, तो ओबीसी कैटेगरी के लिए मेल कैंडिडेट का SAFE SCORE है सिक्सटी एट और फीमेल कैंडिडेट का SAFE SCORE है सिक्सटी टू। एससी कैटेगरी की अगर हम बात करें तो एससी कैटेगरी के लिए जो SAFE SCORE है वो है सिक्सटी टू मेल कैंडिडेट्स के लिए और फिफ्टी फाइव ये फीमेल कैंडिडेट्स के लिए। अब आप इस बात को ध्यान में रखिएगा कि ये रॉ मार्क्स के आधार पर है। जैसे ही आपको आंसर शीट मिले अपने मार्क्स का आप आकलन कर लीजिए और उसके बाद अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए फिजिकल की, क्योंकि फिजिकल के लिए समय कम मिलेगा।
और अगर आपने वेट किया रिज़ल्ट का कि नॉर्मलाइज मार्क्स के आधार पर आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ है, तो आप फिजिकल नहीं क्वालिफाई कर पाएंगे क्योंकि टाइम नहीं मिल पाएगा। इसलिए जैसे ही आपके रॉ मार्क्स का असेसमेंट हो जाए और अगर आपके मार्क्स इसके अराउंड हैं, इससे एक दो नंबर कम ज़्यादा हैं, तो आप बिल्कुल हंड्रेड परसेंट फिजिकल की तैयारी शुरू कर दीजिए। एसटी कैटेगरी की अगर हम बात करें तो एसटी कैटेगरी की मेल कैंडिडेट्स के लिए सिक्सटी और फीमेल कैंडिडेट के लिए फिफ्टी थ्री, ये बिल्कुल SAFE SCORE हैं। और एक्स सर्विसमैन के लिए फिफ्टी फाइव। तो ये था SAFE SCORE expected cut off का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इसको आप शेयर कर दीजिएगा, और अगर आप चाहिएगा तो कमेंट करके पूछिएगा, मैं आपको एक वीडियो और अपलोड कर दूंगा कि कैसे आप, क्या आपकी रणनीति होगी, क्या आपकी स्ट्रेटजी होगी कि आप इतने मार्क्स को अटेन कर सकें, इतने मार्क्स आपको मिल जाएं, इतने मार्क्स आप ला सकें एग्ज़ाम में। तो उसके लिए भी आपको एक वीडियो मैं अपलोड, अपलोड कर दूंगा अगर आप चाहेंगे तो। Okay, thank you.